हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं sql tutorial. आज है डे थर्टीन और कभी कभी देखा होगा आपने छोटी छोटी चीज़ें होती हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। आगे जब हम वीडियो में देखेंगे आने वाले वीडियोस में तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, जैसे अलाइसिस हो गया इसमें और वाइल्ड कार्ड करेक्टर्स होते हैं। तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, ऊपर लिंक दिया हुआ यहाँ से नोट्स को। तो यहाँ हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले comments देखें। तो comments में कुछ नहीं, हम जल्दी एक एक लाइन का रिवीजन है कर लेंगे। comments के बारे में आप जानते ही हैं। देखिए सिंगल लाइन कमेंट यहाँ होता है, डबल डैश लगाते हैं, उसके बाद एक स्पेस आता है। मैंने शायद यहाँ स्पेस नहीं लगाया, भूल गया हूँ, स्पेस आएगा। और Multi-line comment नीचे आप देख पा रहे हैं, ठीक है, स्लैश स्टार और स्टार और स्लैश इस तरह से होगा। और यहाँ पर मैं कोशिश करता हूँ कमेंट यहाँ पर देने की कोशिश करता हूँ। आप जो भी आप चाहे तो आप क्वेरी लिख रहे हैं या फिर आप जो कहीं भी यूज करते हैं तो कमेंट आप इसका इस तरह लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ एक कमेंट दे देता हूँ लास्ट में, देखते हैं एरर शो करेगा या कमेंट हमारा ठीक से काम करेगा। तो लास्ट में मैं यहाँ दे देता हूँ। देखिए मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो this is the product table, कुछ भी कमेंट दे सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से कमेंट दे सकते हैं, सिंगल लाइन कमेंट हो गया। अब आगे देखेंगे ये चीज़ें यूज होंगी। तो मैंने जैसे एंटर किया, ठीक है, तो उसने यहाँ देखिए मैं यहाँ पर आ, ये हो गया हमारा सिंगल लाइन कमेंट, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं Multi-line comment कैसे करना होता है। सिंपल, ये वैसे भी आपने पीएचपी में देखा होगा और काफ़ी लैंग्वेज में देखा होगा। सिंपल ये कमेंट Multi-line comments होता है, ठीक है, कई सारी लाइंस इसमें आप लिख सकते हैं, इस तरह काम करता है। तो ये कमेंट हो गया भाई, इतने काफ़ी था इसमें comments के लिए। तो आप चाहें तो इस कमेंट को कहीं भी लिख सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर बीच में लिख देता हूँ इसको, तो देखिए यहाँ कोई भी एरर शो नहीं करेगा, ये बिल्कुल ठीक चलेगा क्योंकि ये कमेंट है। तो यहाँ पर अब चलते हैं वाइल्ड कार्ड करेक्टर्स, कुछ वाइल्ड कार्ड करेक्टर्स देख लेते हैं सिंपल। तो wild card character is use to substitute one or more characters in a string, ठीक है, सिंपल।
तो अभी हम देखने वाले हैं, नीचे सिंटैक्स आप देख रहे हैं, select column one column two from table और वेयर कॉलम और लाइक, यहाँ पर लाइक कीवर्ड का यूज होता है। उसके बाद वाइल्ड कार्ड स्ट्रिंग आती है। तो percent and underscore are two commonly used wild card characters in SQL. तो आप यहाँ हैंड टू हैंड देखिए, आप आउटपुट भी देख रहे हैं यहाँ पर, बिल्कुल यही यूज किया मैंने। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और select star from customers where जो कंट्री है, कंट्री लाइक कैसा होना चाहिए, शुरू में यू एस लिखा होना चाहिए और अंडरस्कोर मतलब कि एक करेक्टर उसमें और आना चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कंट्री का नाम उसने फैच कर लिया जिसमें तीन करेक्टर्स हैं, लास्ट में एक करेक्टर हमने लिया, ठीक है। इसी तरह से मैं दोबारा इसी को यहाँ से चेंज करता हूँ, एक हटा देता हूँ, तो अब ये यू के साथ सिर्फ एक करेक्टर आएगा, ठीक है। तो अब यहाँ वही वाला जो रिकॉर्ड है वो मतलब डेटा है वो यहाँ पर शो हो गया, कंट्री का नेम है वही शो है। इस तरह से यहाँ मैं दो ले रहा हूँ, ठीक है, दो यानी यू के बाद जो दो आएंगे, तो देखिए ये उसको फैच करेगा कंट्री के नेम को, ये दो, ठीक है, लास्ट के जिसमें दो करेक्टर्स होंगे उसको लेगा, तो ठीक टू करेक्टर्स ही लेगा अगर मैंने अंडरस्कोर दो लगाए यहाँ पर, ठीक है। इस तरह से देखिए ये वाले तीन नाम उसने फैच किए, ठीक है। सिंपल नीचे है हमारे पास आर, मतलब आर से शुरू होना चाहिए लास्ट नेम और आगे परसेंट का मतलब कुछ भी हो सकता है आगे, ठीक है, कोई भी करेक्टर चलेगा सब कुछ। तो मैं यहाँ पर मैंने देखा यहाँ पर उसने फैच कर लिया, ठीक है, आर से शुरू किया, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर जे हुआ, जे से शुरू हुआ, बाकी लास्ट में कुछ भी हो, ठीक है। जो लास्ट नेम है, लास्ट नेम आपका जे से स्टार्ट होना चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं लास्ट नेम को चेक कीजिएगा, ठीक है। यहाँ मैं थोड़ा चेंज कर लेता हूँ, सॉरी फर्स्ट नेम लिखना लिख लेता हूँ यहाँ पर, फर्स्ट नेम चेक करेंगे। ये देखिए फर्स्ट नेम जैसे ही आप यहाँ पर एंटर करने वाले हैं, यहाँ एक, यहाँ एक मिनट, यहाँ पर ओके ये हटा देता हूँ मैं, कॉलन लगा देता हूँ यहाँ पर, सेमी कॉलन, और सेमी कॉलन मैंने लगाया। तो अब देखिए यहाँ जे से स्टार्ट होना चाहिए हमारा फर्स्ट नेम, जे से दो नेम हमारे आए, आए यहाँ, ठीक है। आगे कुछ भी हो करेक्टर्स वो सब यहाँ पर आएंगे। ऐसे यहाँ पर शुरू में एक करेक्टर आना है, लास्ट में ओ ई होना चाहिए, ठीक है। स्टार्टिंग में एक करेक्टर की जगह छूटी, यहाँ पर एक आएगा, ठीक है, कोई सा भी, और लेकिन उसके बाद ओ ई आने चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ओ ई आने चाहिए, देखिए ओ ये दो आने चाहिए, ठीक है। एंटर किया मैंने तो देखिए ये दो आए हैं, ठीक है। ओ ई कंपलसरी है लास्ट में, और उससे आगे कोई भी करेक्टर चलेगा, ठीक है। इसी तरह से ये हो गया, बिल्कुल यही है कि टी आई आना चाहिए लास्ट में और उससे पहले कोई भी करेक्टर चलेगा। तो देखिए यहाँ पर एक नाम था, टी आई था, और उससे आगे कुछ भी करेक्टर चलेगा। तो लाइक कीवर्ड के साथ यूज होते हैं वाइल्ड कार्ड करेक्टर्स, ठीक है।
तो यहाँ पर इसको भी मैं करके दिखाता हूँ, ठीक है। फर्स्ट नेम को लाइक बीच में ओ एच आना चाहिए और स्टार्टिंग और लास्ट में कुछ भी आ जाए। यहाँ पे सबसे, ठीक है, ये जो स्पेलिंग है वो करेक्टर सी आने चाहिए, उससे पहले एक करेक्टर कोई भी होगा वो भी चलेगा, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो सिटी का नाम है उसने यहाँ पर निकाल दिया, ठीक है। और जहाँ मैं परसेंट लगा रहा हूँ उसका मतलब होता है कि कुछ भी आगे या पीछे कुछ भी हो सकता है, बट ये फिक्स है। अंडर स्कोर एक आना चाहिए, इसे डी आया यहाँ पर देहरादून। और उसके बाद अब आते हैं अलाइसिस। अलाइसिस क्या होते हैं? सिंपल एक मान लीजिए मुझे कॉलम का नेम रखना है एक, जब क्वेरी रन होती है तब के लिए टेम्परेरी नेम होता है। इसी तरह से टेबल का नेम होता है। तो अभी हम देखने वाले हैं, मान लीजिए एक कॉलम है मेरे पास, सेलेक्ट कस्टमर आईडी, मैं उसका नाम आईडी रखना चाहता हूँ, कैपिटल आई और डी। तो जब क्वेरी रन होगी तो तभी के लिए टेम्परेरी, ठीक है, ऐसा नहीं कि बाद में एक्सेस कर पाएंगे इसको, नहीं। कस्टमर नेम और इसको हम लिखेंगे फ्रॉम, अभी मैं सिंपल दिखाया था, देखिए कस्टमर स्पेलिंग गलत होगी मेरी इसकी कस्टमर्स की, आ, इसकी स्पेलिंग गलत है, इसको सही करना पड़ेगा मुझे। कस्टमर्स, चलिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और एंटर कर लेता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर हटा देता हूँ अभी फ़िलहाल इसके लिए, ठीक है। यहाँ हटाया मैंने, अब देखिएगा, देखिए इस कॉलम का नाम देखिएगा कस्टमर अंडरस्कोर आईडी आ रहा है, ठीक है। मैं इसको रीडेबल बनाना चाहता हूँ जैसे ऊपर बनाया, ठीक है। तो कैसे करना पड़ेगा मुझे, अगर यहाँ मैं कुछ भी नाम नहीं दूंगा तो वही आएगा जो आप लिख रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ रीडेबल नाम हो कॉलम का, तो वो इसी तरह से आ जाएगा, ठीक है। इज ऑप्शनल, एज ऑप्शनल होता है, मैं चाहूँ तो ए एस एज को हटा दूंगा तो भी वो ये काम करेगा। तो मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, देखिए फिर भी आईडी दे रहा है, ठीक है। तो आईडी हम कह लीजिए इस कॉलम का नाम रीनेम तो नहीं होगा, परमानेंट तो रीनेम, रीनेम होता है तो परमानेंट होता है। जब क्यूरी रन होगी उसी टाइम के लिए उसका जो नेम है, रीडेबल नेम आप दे रहे हैं वो चलेगा, ठीक है। तो मैं अब यहाँ पर इसको इस तरह से भी दे देता हूँ, ठीक है, डबल कोट्स के अंदर, और यहाँ एज लिख कर भी डबल कोट्स के अंदर दूंगा तो भी ये चलेगा। तो ये होते हैं अलाइसिस, यानी आने वाले उसमें बहुत यूज होंगे, ठीक है। किसी नाम को छोटा भी इसको कह सकते हैं आप कि आप जो कॉलम का नेम ले रहे हैं, टेबल का नेम लेंगे, वो उसको छोटे में, शॉर्ट में ले रहे हैं, जिससे हमारा टाइम इसमें बच जाए, ठीक है। देखिए मैं सिंपल यहाँ लेता हूँ, यहाँ मैं लिखा फर्स्ट नेम, तो देखिए कितना बड़ा नाम आ रहा है ये। मैं इसको रीडेबल बनाना चाहता हूँ तो मैं इस कॉलम का नाम चेंज करना चाहता हूँ सिर्फ टेम्पररी इसी टाइम, तो मुझे इसको कॉपी करना होगा। तो यहाँ पर देखिएगा इसका नाम क्या आ जाएगा, आईडी, और उसका आ जाएगा कस्टमर। तो आप देख पा रहे हैं ऊपर नीचे दोनों अंतर देखिए, नीचे कस्टमर आया और आईडी, ऊपर वही नेम आया जो आपने, ठीक है। तो इस तरह से कॉलम का नाम रीडेबल बन रहा है। इसी तरह टेबल का नाम ले सकते हैं। अब मैं स्पेस करेक्टर ले लेता हूँ, विद स्पेस करेक्टर। तो स्पेस के लिए तो आपको फिर स्ट्रिंग में ही लिखना पड़ेगा।
इस तो आपको स्ट्रिंग में लेना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ कॉपी पेस्ट किया, तो आप देख पा रहे माई ग्रेट पर्सन, तो एक एक स्पेस भी यहाँ पर वो ले रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको हटाऊंगा, इस स्प्रिंग स्ट्रिंग को हटाऊंगा तो देखिए एरर शो करेगा, स्पेस काउंट स्पेस नहीं लेगा वो। तो मुझे यहाँ पर स्ट्रिंग में ही कितना बड़ा नाम आप लिख सकते हैं। तो इससे क्या होता है, एक रीडेबल, हमारा जो रीडेबल नेम आ रहा है कॉलम का, ठीक है, तो वो क्यूरी के टाइम आ रहा है। जब अब कॉन्केट करना चाहता हूँ मैं, E M P F name, E M P L name, E M P age, E M P address, तो मैं इस तरह से यहाँ पर और साथ में एक स्पेस रखना चाहता हूँ। तो हर रिकॉर्ड्स के का जो फर्स्ट नेम लास्ट नेम है वो सब इस तरह आना चाहिए, और मैं उसका शॉर्ट नेम देना चाहता हूँ, रीडेबल नेम देना चाहता हूँ। अब देखिए मैंने एड्रेस नाम दे दिया पर अब मैं इसको बिना इसके, इसको मैं एल आई को यहाँ से डिलीट करूँगा, फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि कॉलम का नेम क्या आएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ, जो मैंने एल I नेम लिया इसका कॉलम का, ये हटा दिया मैंने। अब मैं एंटर करता हूँ तो अब कॉलम का नेम अब देखिएगा, आप देखिए ये क्या आ रहा है, ठीक है, कोई रीडेबल नहीं लग रहा है और इतना बड़ा जो है इतना स्पेस ये ले रहा है। तो मैं यहाँ सिंपल एड्रेस मैंने लिया था ऊपर, तो देखिए इस तरह से हम aliases यूज करते हैं। अब aliases फॉर टेबल्स, अभी हमने कॉलम्स देखे थे, अब टेबल्स, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि टेबल जो है हमारी सिंपल, मैं इसको कस्टमर का डेटा देखूंगा, उसके बाद मैं चाहता हूँ कि मेरी एक टेबल का aliases यानी नाम चेंज हो जाए टेम्परेरी, मतलब सिर्फ उसी टाइम जब ये क्यूरी रन होगी। एज पर्सन मैंने किया तो अब इसका नाम हो गया पर्सन, ठीक है। तो जब हम ये जॉइंस वगैरह करेंगे वहाँ पर बहुत यूज होंगे। देखिए मैंने इसका लिखा पर्सन, तो अभी रॉन्ग मैंने लिखा नॉम। मैं चाहता हूँ कि यार जो मैं aliases नाम दे रहा हूँ उसी का मैं यूज करूँ अभी, क्योंकि अब हम आगे आने वाले जो जॉइंस पढ़ेंगे तो उसमें हम इसी का यूज करेंगे। मैं यहाँ लिख देता हूँ, देखिए पर्सनस डॉट कस्टमर आईडी, क्योंकि इसका नाम जो है देखिए बिल्कुल ठीक चल रहा है, ठीक है, क्योंकि जो इसका aliases है मतलब कि इसका नेम मैंने चेंज कर दिया है जब क्यूरी रन होगी उसी टाइम के लिए, यानी कि परमानेंट चेंज हो गया, हमारी जो मेन टेबल है वही रहेगी। तो अब मैं यहाँ पर इसका शॉर्ट और शॉर्ट में ले लेता हूँ पी, देखिए कितना शॉर्ट कर दिया मैंने, पी ले लिया। अब मुझे यहाँ यहाँ सब में हटा के पी पी करना पड़ेगा, P dot customer I D, P dot age. तो देखिए मुझे बार बार इतना बड़ा कस्टमर ना लिखे, मैं इसमें पी दे सकता हूँ या सी दे सकता हूँ, मीनिंगफुल रहे जो, देखिएगा। तो ये aliases होते हैं जो आने वाले हम टाइम में देखेंगे वीडियोस में, तो बहुत यूज होगा इनका। कुछ छोटी चीज़ें होती है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। देखिए नीचे देखिए ज्वाइन लगा है, तो ज्वाइन में आप देखिएगा किस तरह से यूज किया गया मैंने, ये देखिएगा इतना शॉर्ट, कितना शॉर्ट हो रहा है। ऑर्डर्स टेबल का नाम मैंने चेंज कर लिया, कस्टमर का चेंज कर लिया, O dot O dot C dot करके मैं कर रहा हूँ। यहाँ भी देखिए कितनी जगह नाम में इतना बड़ा टेबल का नाम दूंगा तो कितना टाइम खराब होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इस तरह के वीडियोज़ मैं बनाता था। इतना कीमती समय आपने वीडियो के लिए निकाला उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर आते हैं।